नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पे Natural Gas का 27 अक्टूबर की एक्सपायरी का चार्ट है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट रही थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, उसको लेकर हम बात करेंगे और फिर हम बात करेंगे कि इसको देखते हुए क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हो सकते हैं और हमारा क्या व्यू है आगे का Natural Gas को लेके। देखिए दोस्तों, मेरे पास कुछ पिछले दो दिनों से कई मैसेजेस आ रहे थे कि मैं Natural Gas पे अपडेट करूं और देखिए, जब किसी कमोडिटी की कोई ऐसी एक्सपायरी आने वाली होती है, ख़ास तौर से Natural Gas की, और ख़ास तौर से तब जब उसमें इतना बड़ा एक गैप चल रहा हो। पीछे मैंने एक पोजिशनल कॉल दी थी जिसमें इंट्राडे में तो बेनिफिट मिला लोगों को, पर पोजिशनल कॉल में वो एक स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया था 194 का। तो उसके बाद से मार्केट ऊपर ही अपने आप को सस्टेन कर रहा है। देखिए, ये मैं आपको चार्ट्स पे दिखाता हूँ वो क्या था। 194 यहाँ ये प्राइस था, ये ट्रिगर हो गया और मार्केट वहाँ से अभी इस तरीके से अभी तक मूव कर रहा है। तो मेरी कोई कॉल नहीं रही है फिर उसके बाद अभी तक। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं कल का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा था, लास्ट ट्रेडिंग सेशन कैसा था। एक गैप अप ओपनिंग, मार्केट ने एक स्ट्रेंथ दिखाई ऊपर के लेवल में, एक थोड़ा सेलिंग प्रेशर हमें नज़र में आया, मार्केट ने और ज़्यादा डाउन साइड दिखाई, 206 का लेवल भी ब्रेक हो गया, एक अपसाइड आई मार्केट में, फिर करेक्शन, और इस तरीके का एक व्यू हमें मार्केट में नज़र आया। 214.10 ये इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था। हमने ये देखा कि एक अपसाइड मूव कंटिन्यू है नेक्स्ट मंथ के कॉन्ट्रैक्ट में, और ये कितना कंटिन्यू रह सकता है कितना नहीं, उसको लेकर अब हम बात करते हैं। देखिए, ट्रेंड में आप एक बाइंग आती हुई देख रहे हैं। आइए चलते हैं 15 मिनट की तरफ। यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, आप वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको बहुत चीज़ें क्लियर होंगी Natural Gas के बारे में। इस तरीके का एक फॉर्मेशन बना। नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में जो गिरावट थी वो भी बहुत कम आई थी as compare to the contract which is going to expire today. तो यहाँ पर हमने एक और थोड़ी सी करेक्शन देखी, मार्केट गैप अप ओपनिंग वापस एक अपसाइड मूव लेता हुआ। और थोड़ा सा आगे चलते हैं, यहाँ पर एक डाउन साइड, एक अप साइड, एक डाउन साइड, फिर ये शार्प अप साइड, और मार्केट बिल्कुल अपने हाई के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, ये ये वो चार्ट है जो आपको ये मदद करेगा समझने में कि Natural Gas में आगे हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखिए, जो करंट कॉन्ट्रैक्ट है उसका जो हाईएस्ट लेवल है वो है 220 के जस्ट ऊपर। ठीक है, ये चीज़ आप नोट कर रहे हैं। ये इस तरीके से अभी यहाँ ट्रेड कर रहा है।
अगर यहाँ से कोई भी रिवर्सल आता है मार्केट में नीचे की साइड में, तो वो रिवर्सल इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है कि फिर ये वाले प्राइसेस वापस ब्रेक करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा मार्केट को। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे बहुत हाई चांसेस हैं कि Natural Gas में एक रिवर्सल आ सकता है। आज का दिन हो सकता है ऐसा कि मार्केट अपने आप को ऊपर के लेवल लेवल पे सस्टेन करके रखे या फिर और एक तेज़ी दिखा दे, पर मैं, मेरा कहने का ये मतलब है कि आप अपने आप को बाइंग से थोड़ा अवॉइड करके रखें। इसमें जब सेलिंग आएगी तो आ, मेरे ख्याल से कुछ भी आपको ऐसा मौका नहीं मिलेगा कि आपको कब सेल करना है कब नहीं करना, मार्केट लगातार गिरता रहेगा। एक बार डेली चार्ट्स पे चलते हैं, यहाँ देखते हैं, ये अपसाइड मूव आया है, यहाँ पर अभी करंटली मार्केट ट्रेड कर रहा है। दो ट्रेडिंग सेशन में इतना एक हाई जंप इसने दिखा दिया। वापस चलते हैं पंद्रह मिनट की तरफ। देखिए दोस्तों, इस तरीके का एक मोमेंटम बना, मार्केट यहाँ आ रहा है। अब आज चांसेस ये हैं कि मार्केट अपने लगभग इसी प्राइस के आसपास खुल सकता है, दो सौ चौदह के आसपास। इसके बाद का ट्रेंड कैसा है? अगर ये ऊपर को कंटिन्यू रखता है, ऊपर जाने दीजिए, मार्केट में एक डाउन साइड जैसे ही आनी शुरू होगी, आप ये देखेंगे कि आपको सिर्फ और सिर्फ उसे होल्ड करना होगा। हमारी जो पोजिशनल कॉल थी हम वापस उसमें एंटर कर सकते हैं। एक बेटर लेवल होगा, बेटर स्टॉप लॉस लेवल होगा, उसका हमें वेट करना है। पर आपके लिए सही ये रहेगा कि आप एक डाउन ट्रेंड का वेट करें, उसकी, उसका एक फॉर्मेशन ऐसा बनने दें कि वो नीचे की तरफ आना शुरू करने वाला है। और आ, उसमें पहली चीज़ कि आज एक्सपायरी हो जाए तो हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा एक दिन और अवॉइड करना, क्योंकि दो contract at a time run कर रहे हैं, कुछ ट्रेडर्स इसमें फंसे हुए हैं, कुछ स्विच कर चुके हैं, कुछ स्विच करने वाले हैं। तो ये एक दो चीज़ें हैं जो मैटर करती हैं कि हमें आज का दिन क्यों अवॉइड करना चाहिए। एक्सपायरी का दिन है, दोनों कॉन्ट्रैक्ट अपने हिसाब से मूव करेंगे, कोई ऊपर जा रहा होगा, कोई नीचे आ रहा होगा, कहाँ पर जाता है कॉन्ट्रैक्ट वो अभी कहना थोड़ा सा मुश्किल है। तो वेट हमें यही करना है कि मार्केट ऊपर जाते हुए एक, एक टर्न ले नीचे की साइड के लिए, तो हमें बहुत एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है चार्ट्स में। आइए दोस्तों बात करते हैं कि कौन से लेवल्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। देखिए सबसे पहली चीज़ मैं ये बताता हूँ आपको, अगर आप बिल्कुल करंट मार्केट के हिसाब से बात कर रहे हैं जो बिल्कुल अभी 214 पर चल रहा है, तो सबसे पहला इसमें एक साइन आएगा 207.50 के ब्रेक होने पर। इससे पहले आप कहीं भी आ, सेलिंग ना करें, ठीक है। यही एक पहला पॉइंट होगा जहां पर एक सेलिंग के स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन हमें मिलने शुरू होंगे।
इस प्राइस पे आप थोड़ा सा ये आ, देख सकते हैं कि मार्केट इस प्राइस को ब्रेक करने के बाद किस तरीके से मूव कर रहा है, ऊपर जा रहा है। फिर पहली चीज़ कि जैसे ही प्राइस ब्रेक होगा तो एक सेल ऑन राइज वाला एक सिचुएशन बन जाएगी, मार्केट में थोड़ा सा एक अपसाइड आती है, आप बेचिए। दोस्तों पर मैं आपको ये चीज़ फिर से बता रहा हूँ, इस प्राइस को, इस लेवल को आप कंसिडर मत कीजिएगा तब तक। अगर मान लेते हैं कि मार्केट यहीं कहीं ओपन होता है और उसके बाद एक अपसाइड मूव दिखा देता है और आप यही प्राइस को, क्योंकि मुझे ये डर लगता है कि इस प्राइस को कंसिडर करके आप मुझसे दोपहर में तीन बजे मुझसे कोई मैसेज करके पूछ रहे हैं कि दो सौ सात रुपये पचास पैसे ब्रेक हो गया, आप क्या करें, तो तब ये प्राइस ये नहीं रह जाएगा, मतलब ये कुछ और होगा, ऊपर होगा नीचे होगा, वो तब की बात तब देखेंगे। ये मैं अभी एट प्रेजेंट जिस तरीके का चार्ट है मैं उसके हिसाब से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके लिए लाइव मार्केट में आप मुझसे कितने टच में है वो चीज़ें मैटर करेंगी कि जो मुझे समझ में आ रहा होगा मैं आपको बता दूंगा, जो आपको समझ में आ रहा होगा आप उस तरीके से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना। डाउन साइड में एक नेक्स्ट इसका प्राइस है यहाँ 201, ये अगर ब्रेक हो जाता है 201, देखिए मैं आपको बताता हूँ स्टॉप लॉस क्यों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से मार्केट में एक अपसाइड आई थी 194 पे, स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया, होता है सबका, आ, हमारा भी हो गया। तो यहाँ पर स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। अभी अगर हम रीसेल करेंगे, री एंटर करेंगे तो 201 पे करेंगे, इसलिए हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। सात रुपये का मार्जिन भी मिलेगा, प्लस हम अभी रिस्क में है भी नहीं। मार्केट ऊपर चला जाए, चाहे पाँच सौ रुपये पर चली जाए Natural Gas, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे लिए चार सौ नब्बे का लेवल आएगा गिरते हुए में तो मैं वहाँ पर रीसेल करूँगा। मुझे क्या फ़र्क पड़ता है कि मार्केट कहाँ चला जाए फिर, जब मेरी उसमें कोई एंट्री नहीं है। पर अगर मैंने सेलिंग करनी है तो मैं उस चीज़ का वेट करूँगा। मेरा एक व्यू है कि मार्केट नीचे को आना शुरू होगा और वो व्यू मेरा अभी भी है और तब भी रहेगा, पर मैं एक सही लेवल का, सही टाइम का वेट करूँगा, तो वो मेरे लिए एक बेनिफिट का पॉइंट होगा और ये सात रुपये मुझे और एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है। तो फिर जैसा भी ट्रेंड रहेगा हम उसकी तब बात करेंगे। तो ये एक प्राइस लेवल है और इसमें जो रिवर्सल है वो कब आएगा, वो आएगा इसमें 188 के ब्रेक होने के बाद। मतलब ये ऐसा रिवर्सल होगा, इसके बाद तो बिल्कुल ही आप उस सिनेरियो को समझ सकते हैं कि मार्केट में सेल ऑन राइज वाली सिचुएशन बहुत ही एक मतलब जैसे आज मार्केट ऊपर आ गया तो आज आपने सेल करके छोड़ दिया, कल मार्केट मतलब एक दो तीन दिन का कैरी ओवर टाइम लेके कि हमने मार्केट आज ऊपर क्लोज हुआ तो वो हमारे लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी होगी मार्केट में सेल करने की।
ऊपर आया मार्केट, हमने बेचा, हमने पोजीशन को छोड़ दिया। मार्केट में एक कंसोलिडेशन चल रहा है, हमने सेल करके छोड़ा हुआ है, एक छोटा सा एक ऊपर हमने स्टॉप लॉस लगा रखा है। वो सारी चीज़ें तभी बनेंगी जब मार्केट में एक लाइव मार्केट चल रहा होगा और तब क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट लेवल है, कैसी एक फॉर्मेशन बन रही है। तो दोस्तों सारी चीज़ें ये बताने के बाद मैं सिर्फ आपको एक फ़ाइनल डिसीज़न मैं आपको बता रहा हूँ कि पहली चीज़ कि आज का दिन अगर आप अवॉइड करेंगे या फिर कुछ अगर स्ट्रॉन्ग साइन मिलने लग जाए तो मैं वो फ्लैश करने की कोशिश करूँगा। बाकी आप मुझसे पूछ सकते हैं कि क्या लग रहा है, कुछ करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अदरवाइज़ मेरा यही मानना है कि आज का दिन अभी हमें अवॉइड करना चाहिए। एक, एक आ, किस तरीके से मार्केट ऊपर या नीचे की साइड में, क्योंकि अभी तक इसमें ट्रेंड जो है हाल फिलहाल में पिछले दो दिन से हम देख रहे हैं कि एक अपसाइड मूव की तरफ चल रहा है, तो वो कंटिन्यू रहता है या फिर एक आ, अपने आप को स्टेबल करता है इन लेवल पे, कंसोलिडेट होता है और फिर एक नीचे की तरफ टर्न करना शुरू करता है। तो ये सारी मूवमेंट्स इसमें होने दीजिए, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी आपका अगला ट्रेड ज़्यादा प्रॉफिटेबल बनाने के लिए। तो ये कहीं ना कहीं चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल हैं। तो दोस्तों Natural Gas में लेवल्स मैंने आपको सारे बता दिए हैं जो मुझे ठीक लग रहे हैं, तो जैसा भी रहेगा फिर हम आगे बात करेंगे। तो ये था मेरा Natural Gas MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।